हंड्रेड प्लांट्स आज हम लोगों ने यहाँ पे Ahar Foundation के साथ मिलकर लगाए हैं।
तो हम आज ये पेड़ लगा रहे हैं कि हम अपने आगे वाली आने की पीढ़ी को हम इसका पुण्य दे सकें।
बाकी हमने संडेज़ में शुरू करा है प्लांटेशन ड्राइव। अभी तक हम इस समर में हम 300 साढ़े तीन सौ प्लांट लगा चुके हैं।
Cherub Jain जी ने प्रेरणा दी है, निश्चित तौर पर बधाई के पात्र हैं।
आज डिफेंस कॉलोनी मोहनपुरा में हम लोगों ने पौधारोपण किया है। यहाँ पे जो डंप यार्ड है आर्मी की लैंड पे, उस पर हमने पौधारोपण किया है। Ahar Foundation का इसमें बहुत बड़ा रोल रहा है, उन्हीं के वॉलंटियर्स द्वारा ये किया गया है। और Ahar Foundation पहले भी बहुत काम करती रही है Roorkee के लिए। उनका जो मोटिव है हंगर को ख़त्म करने का, उसके तहत अथवा एक ग्रीन अर्थ को बनाने का उनके मोटो के साथ उन्होंने आज हमारे साथ एसोसिएट होकर ये ग्रीन ड्राइव चलाई है। डंप यार्ड में गार्बेज की वजह से बहुत ज़्यादा मीथेन और ग्रीन हाउस गैस होती है, तो शायद जो आज हमने ये पेड़ लगाए हैं इससे थोड़ा सा उसका इफ़ेक्ट कम होगा, थोड़ी ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी, तो जो आसपास के लोग रह रहे हैं और जो पूरी कॉलोनी है इसको शायद थोड़ा सा अच्छा वातावरण मिल पाए और यहाँ से प्रदूषण दूर हो पाए।
किस चीज़ के पौधे यहाँ पर आज लगाए गए हैं और किस तरह से पर्यावरण की अगर बात करें तो किस तरह से लोगों को इसका फायदा मिलेगा?
विविध विभिन्न प्रकार के पौधे लगाए गए हैं, छायादार पौधे लगाए गए हैं, नीम के पौधे लगाए गए हैं, अशोक के पौधे लगाए गए हैं। और पौधे तो जहाँ पे भी लगे वहाँ सबको लाभ मिलता है, ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है, जितनी ज़्यादा आदमी ऑक्सीजन इंटेक करेगा उसकी हेल्थ उतनी अच्छी रहेगी। इस सबको देखते ध्यान में रखते हुए आज हमने यहाँ पे Ahar Foundation के साथ सौ पौधों का कार्यक्रम किया है।
ये अक्सर देखा जाता है कि पौधे लगाते हैं लेकिन उनकी मेंटेनेंस नहीं हो पाती।
Ahar Foundation द्वारा ये भी कार्य बहुत अच्छा, मैंने आते ही इनसे ये पूछा कि इनकी मेंटेनेंस कौन करेगा, तो इन्होंने उसका भी पूरा अरेंजमेंट कर रखा है। या इनके लोकल एक हमारे आर्मी के भैया हैं, वो इन सब पौधों की मेंटेनेंस करेंगे।
सर, नंबर ऑफ प्लांट्स की बात करी जाए तो आज कितना जो है प्लांटेशन पेड़ों का है?
हंड्रेड प्लांट्स आज हम लोगों ने यहाँ पे Ahar Foundation के साथ मिलकर लगाए हैं।
सर, अभी रक्षाबंधन 2024 पूरा इंडिया पूरा हिंदुस्तान मनाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए देश में तो एक दशहरे का माहौल बन चुका है। कल मैं कोलकाता जो रेप क्राइम है उसकी बात कर रहा हूँ, तो Cherub Jain क्या मैसेज देना चाहेंगे उसके लिए, संदेश जो ऐसे जो घटनाएं हैं एकदम झकझोर देने वाली आगे ना हो भविष्य में।
देखिए, हम भारत में रह के बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, हम आज़ादी की बातें करते हैं, हम बड़े-बड़े त्योहारों की बातें करते हैं, हम बातें करते हैं हम वर्ल्ड पावर बन गए हैं, लेकिन जो हमारी मूल रूप की समस्या है उस पर कोई ध्यान ही नहीं दे रहा है। जो कोलकाता में एक डॉक्टर के साथ खयान हुआ है उसे तो सोच के भी दिल दहल जाता है। ना कोई प्रिवेंशंस लिए गए थे, वो जो एक सिविक वॉलंटियर है उसको वहाँ एंट्री किसने दी इसकी अभी तक पता नहीं लग पाया है। डॉक्टर जो वहाँ के हॉस्पिटल के और स्टाफ है उन पर कई प्रश्न चिन्ह उत्पन्न होते हैं।
जो क्राइम स्थल था वो अभी तक प्रॉपरली सील नहीं किया गया है, उसके 20 मीटर की दूरी पर ही कुछ काम चल रहा है। तो कहने को तो हम बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम विश्व पावर बनने वाले हैं, लेकिन मूल देखा जाए तो अभी तक हम एक अपने घर में, अपने देश में बिटिया को बचा भी नहीं पा रहे हैं, तो इससे ज़्यादा हमारे लिए और मर डूबने वाली बात कोई नहीं है। उनकी आंखें नम देखकर मैं सच बताऊं, भगवान के साक्षी है कि मेरी आंखें खुद नम हो गई और मेरे हृदय को बहुत पीड़ा हुई। लेकिन उससे भी ज़्यादा पीड़ा मुझे तब हुई जब मैंने अपने FACEBOOK पे उनके समर्थन में एक पोस्ट डाली, वहाँ कई बुद्धिजीवों से इस बारे में बात करी और उन्होंने विनेश की ही गलती निकालनी शुरू कर दी। तब मेरे दिल को और पीड़ा हुई और मैं ये सोचने लग गया कि हम ये भारत किस दिशा में जा रहा है। किसी को तर्क वितर्क पे बात नहीं करनी है, किसी ने ये नहीं जाना कि विनेश की क्या परिस्थितियाँ थी कि, कि वह क्यों पचास किलो में लड़ी। लोग उन पे आरोप लगा रहे हैं कि वो लालच में तिरपन किलो छोड़ के पचास किलो में आई हैं, परंतु इसकी परिस्थितियाँ क्या थी, किस कारण से उनको लड़ना पड़ा, इसके बारे में कोई जानना नहीं चाहता। केवल उनको एक, उनके सीने में एक तरह से खंजर घोंपे जा रहे हैं। जिस लड़की ने इतना झेला हो और झेलते झेलते भारत का नाम इतना रोशन किया हो, क्या उसके सीने में ऐसे खंजर घोंपना ठीक है? मानवता खोती जा रही है। सभी से मेरा अनुरोध है, कृपया पहले तथ्यों का अध्ययन करिए।
इसमें किसकी गलती मानते हैं आप? आ, सरकार की गलती मानते हैं?
इसमें सरासर गलती डब्ल्यूएफआई की है, सरकार की गलती भी है।
हम्म।
सरकार को डब्ल्यूएफआई की मॉनिटरिंग करनी चाहिए थी। डब्ल्यूएफआई के जो रूल्स हैं उस रूल्स को केवल विनेश को नीचे दिखाने के लिए चेंज किया गया है ताकि वह पार्टिसिपेट ना कर पाए तिरपन किलो कैटेगरी में। कब इसमें पूरी की पूरी जो गलती है वो डब्ल्यूएफआई की है।
सर कुछ न कहें कुछ ना कुछ देखा जा रहा है कि विनेश फोगाट एक आंदोलन में शामिल थी सरकार के खिलाफ।
वो आंदोलन में शामिल थी, वो आंदोलन इसलिए कर रही थी क्योंकि उनकी एफआईआर रजिस्टर नहीं हो रही थी। हाई कोर्ट के माध्यम से उनकी एफआईआर रजिस्टर हुई है और 21 मई 2024 अभी बृजभूषण जी के खिलाफ चार्जेस फ्रेम हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं वो गिल्टी हैं, इसलिए उन्होंने आंदोलन करना पड़ा क्योंकि उनकी एफआईआर तक रजिस्टर नहीं हो रही थी।
सर बृजभूषण सिंह जो हैं हमारे सांसद है, पूर्व सांसद हैं, जिन पे आरोप लगे थे, तो क्या कहते हैं कि इतना समय क्यों लग गया चार्जशीट फाइल होने में, क्योंकि इतना लंबा संघर्ष रहा देश की महिलाएं हैं।
देखिए, एक साल के अंदर चार्जशीट फाइल हुई है। पिछले साल उनकी एफआईआर लॉन्च हुई थी कोर्ट के आदेश के बाद और इस साल 21 मई को उन पे चार्ज बना है। तो एक साल का टाइम कोई इस कानूनी प्रक्रिया में बहुत ज़्यादा समय नहीं है और बृजभूषण जी अपने आप में बहुत पावरफुल आदमी हैं, बीजेपी से सांसद रहे हैं, तो इतना डिले तो चलता है। बट मैं देश की जुडिशरी को सलाम करता हूँ जिन्होंने उनके खिलाफ इक्कीस मई को चार्जेस फ्रेम कर दिए हैं।
सर आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं डिमोटिवेट हो रहे हैं जो खिलाड़ी तैयारी कर रहे हैं ओलंपिक्स की इस तरह का?
बिल्कुल, बिल्कुल। विनेश केवल अपने लिए नहीं नहीं लड़ रही थी, वह सभी खिलाड़ियों के लिए लड़ रही थी। वह एक चाहती थी कि सभी खिलाड़ियों को एक माहौल मिल पाए जिसमें वह अच्छा प्रदर्शन कर पाएँ। उन सब खिलाड़ियों को देखते हुए उसने अपनी परवाह ना करी और एक आंदोलन में उतरी वो। और बहुत ही जल्द मैं इस पे एक पूरा तथ्यों के साथ आपके सामने एक वीडियो के साथ आऊँगा जिसमें आपको विनेश फोगाट के अचीवमेंट्स व वो किस कारण से 50 किलो में लड़ी है ये बताऊंगा। आपकी आंखें अपने आप खुल जाएंगी, तब कोई निर्णय लीजिएगा। लेकिन अभी विनेश को कुछ भी कहना बिल्कुल गलत है, बिल्कुल अमानवता वाला काम है।
भाजपा के कई नेताओं ने भी टिप्पणी करी है विनेश को लेकर।
बहुत गलत बात है। भाजपा कांग्रेस से मैं इसको बिल्कुल नहीं जोड़ना चाहता, लेकिन जो लोग इस पर टिप्पणी कर रहे हैं विनेश फोगाट के अगेंस्ट में, मैं मानूंगा वो मानवता के खिलाफ है।
सर भारत के और मेडल भी ओलंपिक्स में आ सकते हैं लेकिन जिस तरह की सुविधाएं खिलाड़ियों को हरियाणा में दी जाती हैं उसकी उसे देखा जाए तो उत्तर Uttarakhand में सुविधाएं नहीं है। तो उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे कि सरकार?
बेसिकली बजट की बात कर
ये तो देखिए स्टेट फेडरेशंस को देखना है। आप स्टेट फेडरेशंस कुछ काम करना ही नहीं चाहती हैं, केवल राजनीति करना चाहती हैं, तो खिलाड़ी कहाँ से निकलेंगे? खिलाड़ियों पे कोई खर्चा नहीं करते हैं, वे अपनी बैठक भोजन में इतना खर्चा हो जाता है उनका, तो वो खिलाड़ियों को क्या दे पाएंगे? ये तो स्टेट फेडरेशंस को देखना है कि वो किस तरह से अपने रिसोर्सेज को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं और खिलाड़ियों को बेटर से बेटर फैसिलिटी दे पाएँ ताकि वे देश का देश का नाम रोशन कर पाएँ।
जी, एक वो कहावत है ना कि सही टाइम पेड़ लगाने का था बीस साल पहले, तो हम आज ये पेड़ लगा रहे हैं कि हम अपने आगे वाली आने की पीढ़ी को हम इसका पुण्य दे सकें। तो हम वो जितने कटवाते जाएंगे, हम लोग उतना कोशिश कर रहे हैं कि लगवाते जाएं। अब हम नहीं रोक सकते, हम इतना भी नहीं रोक सकते कि बिल्कुल ही बस में आए कि नहीं कटे। कोशिश करते हैं, पर यह है कि हम और तो लगा ही सकते हैं, तो हम और पौधे जितने लगा पाए लगा रहे हैं।
आज जिस तरह से आपने पौधारोपण यहाँ पे किया है, लगभग सौ प्लांट्स यहाँ पे किए जा रहे हैं, कितनी जो खुशी मिल रही है कि आने वाले समय में जो पर्यावरण इनसे मिलने वाला है?
जी, इससे जो आपने क्या पूछा सर?
तो पर्यावरण अच्छा रहेगा आने वाले समय में, तो आपको कितना इससे अच्छा फील हो रहा है?
जी, बहुत खुशी महसूस हो रही है हमें कि हम आज ये कर पा रहे हैं। इससे जो हमें को ऑक्सीजन मिलता है, ग्रीन हाउस गैसेस मिलती है, वो सबको मतलब हम ह्यूमन बीइंग्स के साथ साथ जो हमारे जानवर है, जो बेज़ुबान जानवर है, उनको भी बहुत मदद देता है। जो आजकल जो कि ये बदलाव आ रहा है मौसमों में, उसको लेकर हम बहुत सोचने की कोशिश करते हैं कि जितना हम लोग बचा पाएँ अपने पर्यावरण को, उतना कर पाएँ।
आप एक
तो यूथ के लिए क्या मैसेज है मैम आपका?
यूथ के लिए ये मैसेज है कि Ahar Foundation की टीम के साथ आप जुड़िए, ये इतना अच्छा काम कर रहे हैं, इनसे थोड़ा सा प्रेरित होइए।
मैम, डेवलपमेंट और जो हमारा नेचर है, अगर उसको बैलेंस करने की बात की जाए, जैसे हम देखते हैं हिल्स में डेवलपमेंट है लेकिन नेचर के साथ डिस्टर्बेंस हो जाता है, तो उसको अगर बैलेंस करने के लिए मैसेज देना चाहें तो क्या देंगे?
उसके लिए तो केवल यही है कि वहाँ पे जितनी पॉपुलेशन हमारी जा रही है छुट्टी मनाने, थोड़ा सा अगर <laughs> सोशल मीडिया को ना देखें, वहाँ पे सोशल मीडिया के देखते हुए जो लोग ज़्यादा जा रहे हैं कि हमें भी छुट्टी मनानी है, वो हर जगह जा रहे हैं। थोड़ा सा अगर हम पहाड़ों पे, पहाड़ों की तरफ कम जाएँ, क्योंकि वहाँ पे जब बरसात आती है तो लैंडस्लाइड्स बहुत ज़्यादा रहती हैं। तो सबसे पहले तो ये कहूँगी, लैंडस्लाइड्स जब हों बरसात के मौसम में, आप पहाड़ों पे जाना ही अवॉइड करें ताकि दुर्घटनाओं से आप बचें।
एक कट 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 करके मैडम, देखा जाए तो अब अभी की महिला है, महिलाओं के साथ जिस तरह से देखा जाए तो सरकार बोलती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन आज के समय में बेटी सुरक्षित नहीं है। अभी भी ताज़ा मामला कलकत्ता हुआ है, अभी Uttarakhand में भी हुआ है मामला।
Uttarakhand में दो मामले हो गए।
हाँ, तो किस तरह से देखते हैं?
इसके लिए तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एजुकेशन, और एजुकेशन लड़कियों को नहीं मैं कहूँगी, एजुकेशन मांग रहे हैं लड़के। अगर हम लोग ये सोचें कि हम बेटी बचाएं बेटी पढ़ाएं, मेरा तो कहना ये है कि अगर आप अपने बेटों को पढ़ाएं कि कैसे जीना है, कैसे एक सोसाइटी में रहना है, अगर वो सब सिखाएंगे तो ज़्यादा ज़रूरी है। तो बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ से ज़्यादा बेहतर है लड़के पढ़ाओ।
कुछ ऐसी ड्राइव कॉलेजों में भी चलनी चाहिए, कुछ इस तरह के जागरूकता अभियान
बिल्कुल बिल्कुल होनी चाहिए। मतलब कोशिश ये रहनी चाहिए कि अगर एक माँ का एक बच्चा है, बेटा है, तो उसको पढ़ाया जाए कि बेटी को ना सिखाओ कि कैसे जीना है जीवन में, छुप के जीना है, डर के जीना है, बेटों को सिखाओ कि कैसे चलना है, सड़क पे कैसे चलना है, कैसे निगाहें रखनी है, तो शायद हमारा देश बदल पाए।
Ahar Foundation को हमारा डेढ़ साल हो चुका है। हम लोग स्टेशन पे गरीब लोगों को, जो बेगर्स हैं, उन लोगों को खाना खिला रहे थे। ये हम लोग हफ्ते में एक से दो बार करते ही हैं। बाकी हमने संडेज़ में शुरू करा है प्लांटेशन ड्राइव। अभी तक हम इस समर में हम तीन सौ, साढ़े तीन सौ प्लांट लगा चुके हैं। तो अगर आप लोग में से कोई भी यूथ या कोई भी बुजुर्ग हमारे साथ जुड़ना चाहता है तो वो हमारे डीएम कर सकता है Ahar Foundation पे।
पेड़ लगाना जितना महत्वपूर्ण है, उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण उसका संरक्षण है, उसकी देखभाल है। साधुवाद देना चाहता हूँ Ahar Foundation के इन बच्चों को, इस पूरी टीम को, जिन्होंने इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया, बिना किसी लोभ लालच के लोग इतना पुनीत कार्य कर रहे हैं। Cherub Jain जी ने प्रेरणा दी है, निश्चित तौर पर बधाई के पात्र हैं। आज हम लोगों ने डंपिंग यार्ड का सिलेक्शन इसलिए किया है क्योंकि यहाँ गार्बेज इकट्ठा होता है, पूरा मिलिट्री डिफेंस एरिया का जितना भी गार्बेज कूड़ा करकट होता है वो यहाँ इकट्ठा होता है। और ऑब्वियसली यहाँ कुछ इस तरह की गैसें हैं जो मानव मानव के लिए जो हमारा दैनिक जीवन है उसमें कहीं ना कहीं व्यवधान उत्पन्न करती हैं। तो मेरा मानना ये है कि ये पेड़ जब डेवलप होंगे तो निश्चित तौर पर यहाँ पर्यावरण सुधरेगा और यहाँ का माहौल अच्छा होगा, कॉलोनी वासियों को इससे ज़रूर राहत मिलेगी भविष्य में।